हेलो दोस्तों, Ansh technical job centre YouTube channel में एक बार फिर से आप लोगों का स्वागत है दोस्तों। तो दोस्तों, Ansh technical job YouTube channel को आप लोग सब्सक्राइब, शेयर और लाइक ज़रूर करें। दोस्तों, हम आज एक न्यू कैंपस प्लेसमेंट के बारे में बात कर रहे हैं। होंडा कार्स प्राइवेट लिमिटेड, ठीक है, ये कंपनी नेम है जो प्लेसमेंट करा रही है। होंडा कार कैंपस प्लेसमेंट 2023, क्वालिफिकेशन जो है ITI pass, job location Alwar Rajasthan. ये जहाँ पे आप लोग का जॉब लोकेशन जो होने वाला है होंडा कार के, वो अलवर राजस्थान होगा। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं दोस्तों नोटिफिकेशन के बारे में। तो होंडा का ये नोटिफिकेशन है जो कंपनी ने आया है, organised by Honda vocational training centre. ठीक है, company website W W W dot Honda car India dot com. ठीक है, ये है कंपनी की वेबसाइट। जॉब प्रोफाइल की बात करते हैं दोस्तों तो F T placement and apprenticeship, यानी कि जो जॉब प्रोफाइल रहेगी आपकी वो F T placement and apprenticeship के लिए है। ठीक है, अप्रेंटिस जो है वो एक साल का होगा और प्लेसमेंट ट्रेनिंग जो है आपकी वो दो साल का होगा। ठीक है, जॉब लोकेशन में पहले ही बताया Tapukara Alwar Rajasthan. Salary and benefit की बात करते हैं तो अप्रेंटिसशिप की सैलरी जो रहेगी बारह हज़ार पाँच सौ रुपये पर मंथ। ठीक है, और ट्रेनिंग सैलरी रहेगी जो प्लेसमेंट ट्रेनिंग की रहेगी, जॉब ट्रेनिंग जिसको बोलते हैं, वो चौबीस हज़ार तीन सौ पर मंथ, यानी कि काफ़ी अच्छी खासी पेमेंट दे रही है होंडा कार। ठीक है दोस्तों, तो जो भी इच्छुक हो Honda car private limited company में जॉब करने के लिए, वो इस कैंपस प्लेसमेंट में जा सकता है। ठीक है, होंडा कार जो है वो ऑटोमोबाइल मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है, काफ़ी मानी जानी कंपनी है दोस्तों, बड़ी कंपनी है। ठीक है, तो आप अगर अप्रेंटिस नहीं किए हैं, आईटीआई किए हुए हैं किसी भी ट्रेड से, तो आप इस कैंपस में जा सकते हैं और इस कंपनी से आप अप्रेंटिसशिप या तो जॉब ट्रेनिंग के जॉब को पोस्ट पे आप काम कर सकते हैं। ठीक है, अप्रेंटिसशिप की सैलरी मैं पहले बताया दोस्तों बारह हज़ार पाँच सौ रुपये पर मंथ, और ट्रेनिंग की जॉब ट्रेनिंग की जो सैलरी होने वाली है वो चौबीस हज़ार तीन सौ रुपये पर मंथ। ठीक है, क्वालिफिकेशन की बात करते हैं तो ITI pass out, ITI trade जो मांगे हैं fitter, machinist, turner, diesel mechanical, motor mechanical vehicle, tractor mechanical, welder, ये सारे ट्रेड जो हैं वो एलिजिबल हैं इस कैंपस प्लेसमेंट के लिए। ठीक है, आगे बढ़ते हैं दोस्तों, जेंडर की बात करते हैं तो ओनली मेल कैंडिडेट ही इस campus के लिए एलिजिबल हैं। टोटल पोस्ट की बात करते हैं वैकेंसी की तो सौ पोस्ट है, यानी कि सौ सौ बच्चे लिए जाएंगे इस campus प्लेसमेंट में होंडा की तरफ से, ठीक है। एज लिमिट की बात करते हैं दोस्तों तो एफ टी सी के लिए जो एज लिमिट रखी है होंडा कार ने वो अठारह से पच्चीस साल, और अप्रेंटिसशिप के लिए जो एज रखी है इन्होंने वो अठारह से तेईस साल। यानी कि जो भी स्टूडेंट आईटीआई जो पास हैं स्टूडेंट, अगर वो Honda Car Private Ltd में जॉब करना चाहते हैं तो वो अगर एफ टी सी के लिए प्लेसमेंट में भाग लेते हैं तो उनकी एज जो है वो अठारह से पच्चीस साल जिसकी हो वही इस प्लेसमेंट के लिए जाएगा, ठीक है। और अगर अप्रेंटिसशिप आपको करना है होंडा कार से तो अठारह से तेईस साल के बीच ही एज रहनी चाहिए। डॉक्यूमेंट की बात करते हैं दोस्तों तो बारह की marksheet, ITI marksheet, Aadhaar card, PAN card, resume, पाँच पासपोर्ट साइज कलर फ़ोटो, ठीक है। ये सारे डॉक्यूमेंट लेके आपको इस campus में जाना है। इंटरव्यू लोकेशन की बात करते हैं तो राज्य संभागीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान, मक्सी रोड, उज्जैन, उत्तर प्रदेश। यानी कि मैं दोस्तों ये बता दे रहा हूँ, जो होंडा कार का ये campus प्लेसमेंट लग रहा है तो होंडा कार जो है ये अपना campus प्लेसमेंट दो जगह पे लगा रही है, ठीक है। पहला लोकेशन जो है दोस्तों मैं पहले ही दिखा रहा हूँ आप लोगों को, campus वन जो दिया है इंटरव्यू लोकेशन वो राजकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान, मक्सी रोड, उज्जैन, उत्तर प्रदेश। यानी कि उज्जैन में, उत्तर प्रदेश में उज्जैन जो डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पे ये लोकेशन दिया हुआ है, या वहाँ पे उस राजकीय आईटीआई में ये campus प्लेसमेंट होंडा कार लगा रही है, ठीक है। इंटरव्यू दिनांक है जो इक्कीस दिसंबर दो हज़ार तेईस, यानी कि इक्कीस दिसंबर को जो campus प्लेसमेंट मारुति होंडा कार का लग रहा है दोस्तों वो राज्य संभागीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान, मक्सी रोड, उज्जैन, उत्तर प्रदेश, ठीक है। सिलेक्शन प्रोसेस की बात करते हैं तो रिटन टेस्ट, इंटरव्यू और campus इंटरव्यू डिटेल, यानी कि सेकंड campus जो लग रहा है जिस लोकेशन पे वो है डेट 18 दिसंबर 2023, टाइम सुबह 10 बजे। वेन्यू जहाँ पे लग रहा है Mewar ITI college, N S seventy nine, Rupaheli चौराहा, तह हुरडा, जिला भीलवाड़ा, राजस्थान। यानी कि जो ये सेकंड campus लग रहा है वो 18 तारीख को मेवाड़ आईटीआई कॉलेज, रूपाहेली चौराहा, तह हुरडा, जिला भीलवाड़ा, राजस्थान, यानी कि ये राजस्थान में सेकंड campus लग रहा है। तो दोस्तों जो कंपनी की तरफ से जो नोटिफिकेशन आए वो देख लीजिए आप लोग। कार्यालय प्रचार सहायक स्वच्छता सलाहकार, शासकीय संभागीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान, मक्सी रोड, उज्जैन, मध्य प्रदेश, ठीक है। तो यानी कि उज्जैन मध्य प्रदेश में ये campus प्लेसमेंट लगाया जा रहा है, उसका नोटिफिकेशन है। इक्कीस दिसंबर को जो campus में Honda Car Ltd Tapukara Rajasthan की कंपनी जो है वो campus प्लेसमेंट लगा रही है, जो वो लगा रही है मक्सी रोड, उज्जैन, मध्य प्रदेश में, ठीक है। तो जो भी स्टूडेंट, आईटीआई स्टूडेंट जो भी है, अगर वो Honda Car Limited में जॉब करना चाहते हैं, जॉब ट्रेनिंग के पोस्ट पे, तो वो लोग ये नोटिफिकेशन इसका पूरा डिटेल देख लीजिएगा आप लोग, क्या क्या मान्यता रखा है इन्होंने, क्या क्या मांग रखा है, वो सब अगर क्वालिफिकेशन और सब कुछ मैच कर रहा हो आपका डिटेल, तो फिर इस campus में जा सकते हैं। ये campus जो लग रहा है दोस्तों इक्कीस दिसंबर 2023 वो उज्जैन मध्य प्रदेश में लग रहा है, ठीक है। और सेकंड campus प्लेसमेंट की ये मैं बात कर रहा था दोस्तों, वो आप लोग देख लीजिएगा। ये है उसका notification. Campus placement organise Honda vocational training centre, Honda car limited, all technical trade, electrician को छोड़कर, 18 से 25 year eligible ITI pass out 2020 से 23, ट्रेनिंग ड्यूरेशन दो week, training name basic of manufacturing. Salary की बात करते हैं तो बारह हज़ार से चौबीस हज़ार पाँच सौ रुपये सैलरी आपको देगी होंडा कार्स लिमिटेड, ठीक है। स्थान है Mewar ITI college, N H seventy nine, Rupaheli चौराहा, तहुड़ा, जिला भीलवाड़ा, राजस्थान, ठीक है। अठारह दिसंबर को सुबह प्रातः साढ़े नौ बजे campus का स्टार्ट होगा, लगेगा। संपर्क नंबर दिया है दोस्तों, कोई भी डाउट हो आप लोगों को तो इस फ़ोन नंबर पे आप कॉल करके कंफर्म कर लेना डिटेल, ठीक है। छियासी उन्नीस सत्ताईस पचपन जीरो नौ, बानवे छप्पन इक्यासी अट्ठानवे अस्सी, सतहत्तर बयालीस पैंतालीस पैंतालीस उनचास, ये तीन नंबर दिए हुए हैं दोस्तों। आप इन नंबरों में किसी भी एक नंबर पे फ़ोन लगा के, कॉल लगा के कोई भी डाउट हो क्लियर कर लेना, उसके बाद ही इस campus प्लेसमेंट में जाना, ठीक है। तो दोस्तों ये था campus placement Honda car limited की तरफ से। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियोज़ में नेक्स्ट campus प्लेसमेंट को लेके। तब तक आप लोग इस campus प्लेसमेंट को देखिए और अगर इसमें आप योग्यता आपका हो तो क्वालिफिकेशन हो, एज हो, तो आप इस campus प्लेसमेंट में भाग ज़रूर लें, ठीक है दोस्तों। थैंक यू दोस्तों, धन्यवाद, जय हिंद।